हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल दोस्तों आज मैं आपको यहां पे जो वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं दोस्तों यह आपकी कहते हैं बुंदेलखन उनिवेस्टी जहांसी के स्टुडेंट के लिए स्पेसल वीडियो बनाई हुई है और किसी भी सब्सक्राइब करते हैं तो यह आपके बहुत ही मनलब की काम आएंगे और आपको मतलब की पेपर में बहुत सहायता करने वाले हैं यह कोचन तो अगर आप यह वीडियो पूरी देखते हैं तो आपको कहते हैं बहुत अच्छे मार्स आएंगे आपके एक्जाम में यह मैं कह सकता हूं तो इस वीडियो को आपको लाश्ट सक देखना है और दोस्तों यहां पर दोस् कोचन आप स्याम अपर देख सकते हैं अगर आपको आप चाहते हैं कि मेरे वाइस सुन कर नहीं पढ़ दना चाहते हैं तो आप संप्लिए पढ़ाने से उससे के लिए मैं नहीं पढ़ सकते हैं सिर्फ सुन सकते हैं हुए नहीं क्यांदे पर चलता हूं मैं थीरे पहला समक्राइब्她 हैं कि earn 10 जुट्हें कि जो लगोती है आपको लह वन रहीं लहीं को यही इतने ही आते हैं यही मैं आपके लिए में इंपोर्टन लेकर आया हूं पहला आप कोचन देख सकते हैं मोस्ट इंपोर्टन कोच्चन है मद्यकालीन भारत के साहितिक स्तरोत का विवराण दीचिए तो देखिए कोचन है और इसके लावा एक नीचे भी लिखा हुआ है कि समसे सिराज अफीब की एतिहासिक करती तारीख फिरोज साही पर संचित टिपड़ी लिए ठीक है तुत्तर आपके सामें देख सकते हैं आप समसे सिराज अफीब की मुक्त एतिहासिक करतियां यह थी मनाकिब एलाई मनाकिब एस सुल्तान गयासुद दीन तुगलक मनाकिब एस सुल्तान धिक्रे खरब एदेली और तारीख फिरोजा फिरोज साही इनमें से प्रथम तीन को करमसा अलाउद दीन खिलजी गयासुद दीन तुगलक और मुहम्मद बिन तुगलक की गुन कताएं ही माना जाता है अन्तिम भाग के 18 अध्याइए है परंतु अंतिम भाग के सिर्व 15 अध्याए ही हैं इसका यह आसा है प्रतीत होता है कि 3 अध्याइक हो गए है इसमें समसे सिराज अफीफ ने 1359 से 1388 तक के फिरोज साय साथन काल करना किया है इसलिए इसे बरनी की गिरंत की निरंतरता माना जा सकता है। तैमूर के विनासकारी आकरमन करिबाद लिखे गए इस ग्रंतिक में हालंकि फिरोज साई के ही काल का वर्णन है, परंतु अनेक स्थानों पर सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी तथा मुहम्मद तुगलक के भी संदर्व आये हैं पर फिरोज पर भी इससे अधिक वर्लन मिलता है सिराज ने फिरोज के प्रारंबिक जीवन में सिनहासना रोपन का वर्णन करने में उसके सिनहासना रोपन को तारकिक बतलाया है तारीके फिरोजास फिरोज साही में सिराज ने फिरोज साह के कालकी राजनीती का विस्तार पूरवक बर्लन किया है वै उसके सामान प्रसासन, सैन संगठन, विबिन निकार खानों, दासों के रख रखाव एवं उनके रोजगार फिरोज साय के स्थापत निर्माल के साथ साथ उसके काल में व्यापत ब्रष्टाचार का भी विस्तरत बनन करता है यही नहीं तारीक के अंतिम भाग में वै सुल्तान के अधीन कुलीन वर्ग का तथा जन साधारान के जीवन और परिस्तितियों का इस्पश्ट वर्लान करता है कुलीन वर्गों के की फिजूल खर्ची भोग विलास्ता आजी के विसाय में भी निस्पच्छ होकर लिखता है उनकी स्रेष्ट आर्थिक इस्तिती का भी विवरान देता है लोगों की सामान इस्तिती संतोज जनक नहीं थी तो अब दोस्तों देखिए आपके सामने यह जो को पर दिल्ली का सुल्तान बन गया इस से राणा सांगा का हिंदू राज्य की स्थापना का स्वप्न पूरा नहीं हुआ दूसरा आकारण है कि राणा सांगा को इब्राहीम लोधी के उत्तरा दिकारी महमूद लोधी से सहायता मिलने की आसा थी जिससे उसका उस्साय बढ़ गया तीसरा है भारती चंता मुगलो को घ्रणा की दिश्टी से देखती थी बाबर ने राणा संगराम सिंग के साथ पानी पत्ते के युद में बिस्वाद घात किया और पांचुआ है राणा संगराम सिंग ने वियाना सासक निजाम खाँ पर आक्रमल कर दिया यह विकिन विदनती है कि बाबर को आक्रमन करने के लिए राणा सांगा ने निमंतरित किया था और यह निच्चित हुआ था कि बाबर उत्तर से तथा राणा सांगा दच्छन से दिल्ली पर धावा बोलेंगे दिल्ली आगरा पर आधिकार करने के बाद बाबर ने राना सांगा पर विस्वाद घात करने का भी योग लगाया और दूसरी ओर राना सांगा का कथन था कि समझोते के अनुसार कालपी धौलपूर तथा बयाना पर उसका आधिकार होना चाहिए जबकि इस पर बाबर ने अपना अधिकार जमा रखा था यही विवाद मुख्य रूप से दोनों के मद्द संगर्ज का कारण बना खानवा युद्ध के परणाम क्या थे ये भी पढ़ लेते हैं भारत वर्स के इतिहास में इस युद्ध का काफी महत्व है दस घंटे तक चलने वाला यह युद्ध भारत की ततकालिन ऐसी प्रत्पिती दुन्दी सक्तियों के मद्ध था जो महान सक्तियां थी भारती इर्किहास में सायद ही ऐसा घमासान युद्ध लड़ा गया हो यह युद्ध प्वास्तम निलायक था इस युद्ध में राजपूतों को काफी छती उठानी पड़ी थी राणा स्वैम घायल अर्वस्था में अपने अंग रच्छ को द्वारा उठा ले गया था इसी सोक में वह जनवरी 1588 इस्वी में मर गया हसन खां मिवाती आदी सरदार भी इस युद्ध में काम आए साथी बावर ने इस युद्ध में से राजपूतों की सक्ति का अनुमान लगा लिया और वह जब तक वहां रहा राइस्थान पर आक्रमन करने का सहस नहीं किया जंदेरी पर अधिकार करने के बाद उसकी पुना हिम्मत न पड़ी कि वह राजपूत सक्ति से लोहा ले राजनीतिक द्रश्टी कौन से इस युद्ध का अत्तिरिक मौत्व है राजपूतों की विदेशी सासन को मिटाने की हिज़य भिलासा धूल धूसरित हो गई भारत पुना परतंतरता की बेडियों में ध्रणता पूर्वक जकल गया इस युद्ध के निम रिखित प्रणाम हुए पहला था खानवा के युद्ध में राजपूती सक्ति का अंत हो गया दूसरा है भारत में मुगल समराजी की नियु ध्रण हो ग सब्सक्राइब ने अपने सब्सक्राइब गोसित किया था तो यह थे दोस्तों आप इसके पूरे प्रणाम और उसके कारण आगे चलते हैं अगला कोचन आपका है जो दोस्तों वहाएगा आपका तीसरा कोचन पानीपत की पहली लड़ाई पर नोट लिखिए यह देखिए 12 अपरेल 1526 इसमी को वह अपने लगबक 25,000 सैनको समेथ पानीपत में पहुँच गया और एक उचित इस्थान पर डेरा डाल दिया मुगल सैनको के दिल्ली की ओर कूच करने अपका समाचार सुनकर लिब्राहिम लोदी ने सैनिक तैयारियों की ओर अपने एक लाग सैनको त प्राता लडाई आरम हो गई जो सीक्र ही एक घमासान लडाई का रूप धारन कर गई बाबर के सैनिक कम संख्या में होते हुए भी बड़ी वीरता से लड़े मुगलों के उस्ताद अली और मुस्तपा नामक निपुड तोप्चियों ने अपगानों की बड़ी तबाही की बाबर ने जो एक उच्च कोटी का जनरल था अपने सैनिकों का आसाधारन योग्जिता से नेत्रत किया और लडाई की योजना को सफलता पूर्वक कर रूप दिया दोपहर तक इब्राहिम की सेनाएं पूर्णता परास्त हो गई वह स्वैम हजारों अफगान सैनिकों कीजिए ठीक है तो यहां पर अपड़ लेते हैं कि दीने इलाही के सदस्यों को दस से दानतों का पालन करना पड़ता था जो निमने प्रिकार है पहला है का अच्छे और अद्भुत कार करने के इच्छा रखना दूसरा है जीवों से पूर्ण विरक्ति और परमात्मा से ल कुलना साथमां अपने बंदू के साथ सद्विभार करना और उनकी अच्छा अच्छा को अपनी इच्छा के ओंपर मौत देना दोस्तों कंब्ही कितावें पढ़ते हैं किताबों के पढ़ने हैं कि कहानियों से जीवन में इतिहास को पढ़के और कोई भी कहानी को आप अगला कोश्चन आपका पानी पत की दूसरी लडाई कर लेते हैं चलिए आदिल साय सूरी के मंत्री हेमू ने अकबर की राधानी में अनुपस्थिती कर लाब उठाया विसाल सेना सहित गौलियर से कूच लकर के आगरागत और दिल्ली पर अधिकार कर लिया और फिर पंजाब की और प्रस्थान किया अकबर तथा बैरम खांक के नेतुरत में मुगल सेनाय सरहिंद से दिल्ली की ओर बढ़ी पांच नवंबर 1556 नीसमी को दोनों सिनाओं का पानी पत के एतिहासिक मैदान में सामना हुआ हेमू के पास एक लाग सेनिक तथा पंदरा सो हाती थे जबकि मुगल सेनिकों की संख्या 20,000 के लगबकती लडाई के आरम में हेमू के हातियों ने सत्रों को कुचलना आरम बकर दिया और उसके सेनिकों ने मुगलों को दाईं और बाईं और से घेर लिया हेमू ने स्वैम बड़ी वीर्ता दिखाई मुगलों ने भी अली कुली खा की आग्या नुसार सत्रों पर बान वर्सा की और थोड़ी संख्या में होते हुए सत्रों का बड़ी वीर्ता एवम सहायत से मुकाबला किया अंत में हेमू की आँख में एक तीर लग गया और वह बहोस होकर हाती से नीचे गिर पड़ा इस से उसके सेनकों में भगगल मच गई इस परकार अकबर की विजए हुई हेमू को बंदी बनाकर अकबर के सामने लाया गया नव यूबक बासा की आग्या लेकर उसका वर्त कर जहांगीर का एक चित्रकार के रूप में विस्तरत वनलंग कीचिए जहांगीर के काल में चित्रकला ने एक नवीन मोड लिया अब चित्रों में नफासत और बारीकी बढ़ गई इस विसाय पर रायक कशनदास लिखते हैं जहांगीर काली मुगल सहली ने रास्ता लिया है उसमें रूडी ना होकर असलियत आ गई है यही कारण है कि वह इरानी प्रभाव से भी मुक्त हो गई है बारीकी और तयारी में वह अकबरी चित्र से कहीं आगे बढ़ गई है यद्दपी उसके धरबारी द्रस्यों में मुगल अदब कायदे के कारण गती और सजीवता पा करतिक द्रस्यों तथा संतो जैसे नाम देव कबीर रामानंद आदी जहां गीर सैली के यथा यथार्तता सजीवता दो प्रमुक्त गुण है कुछ विद्वानों का विचार है कि जहां गीर कालीन चित्रों में जो यथार्तता आई है उसका कारण यूरोपी प्रभाव था इसमें संदे नहीं है कि मुगल चित्रकारों ने यूरोपी चित्रों की अनेक बातों ग्रहन किया था जैसे रंग प्रती रूपन जैसे तकनीकी विषय गहनता दाथ सही द्रस्य विधान का अंकन यदि भी इस प्रकार के प्रभाव सभाविक थे लेकिन जहांगीर के काल मे चित्रकला का जो विकास हुआ उसकी प्रेणा सकती भारती चित्रकला की परंपरा में थी अगला कोच्चन देखते हैं दोस्तों अगला कोच्चन आपका सहाय चहां की मद्द एसिया निती का विष्टा तुर्ण कीजिए ठीक है तो 1640 से 1649 एसवी में मद्द एसिया की साइ नजर मुहम्मद ने उसे पलच्चित करके समरकंद के सिनहासन पर अधिकार कर लिया नजर मुहम्मद के कठोर और अत्याचारीस असन के कारण संपूल राज्ज में अमीरों ने विद्रो कर दिया उसके एक पुत्र अब्दुल अजीज ने स्वैम को बुखारा में सु समस्त राज्य पर अधिकार कर लिया इस संकट पूल इस्तिती में नजर मुहम्मद ने साइजहां से सहाइता मांगी साइजहां ने इस अवसर का लाव उठाकर मद्देशिया में मुगल प्रभुत्वे इस्थापित करके इस्थापित करने का निच्चे किया उसने साइजह मुराद और अली मर्दान मदानखा के नित्वर्त में एक विसाल सेना भेज दी और स्वैम काबूल पहुंच गया अगला कोचल दोस्तों नूर जहां के चरित्रपन प्रकाश डालिए तो पढ़ लेते हैं मुगल राजवंस में जिन महिलाओं ने राज और एवम राजनीती को प्रभावित किया उनमें रूर नूर जहां का नाम सर्वो पर यह अपने प्रभावसाली प्यक्तित्य के कारण उसने लगबग 15 वर्स तक सासन की पूर्ण बागडोर अपने हाथ में समाली रखी यहां सर्व प्रतम उसके चारित्रिक गुणों का अवलोकन कर लेना परम अ कि दिए परन अयास लोगों को समभुत तथा आकरशित कर ले लिए 24 वर्स की व्यवाश्था में उसने जहां गीर से विवाय किया परंतु तब तक भी उसके संधर में कोई कमी ना आई थी जहां गीर उसको देखते ही आकरशित होकर उससे विवाय करने को ततपर हो गया था जहां तक की संफूंल राजे उसके हाथों में दे कर यहां गीन संतोस को अन्भव किया था उसकी मुख़क्रती को मुख़क्रती गोल विसाल आकर्षक नेतर कोमल कलेवर तता विसाल मस्तक उसके संदर के गोह तक थे स्लागनी स्वास्त ने उसके सौंदर को द्वी गुणित कर दिया था सौंदर के साथ सद नूर जहां में अपार सहास्त अथाधरन साधरीक बल था वह भायानक सेर या चीता का सिकार करने में बिलकुल नहीं डरती थी घुर सवारी का उसे अद्भुत सौक था रण छेतर में वह सेना का संचालन कर सकती थी तथा सत्रों के बीच घिरने पर भी सहास नहीं छोड़ती थी वह अस्त सस्त चलाने में पारंगत थी इस कला का प्रदाशन उसने अपने को महावत खां की कैस से चुड़ाने के लिए किया था दूसरा मानसिक गुड़ वह अतिन्द बुद्धी मान महिला थी उसने फार्सी भासा में सिच्छ प्राप की थी तथा वह इसी भासा में कविताय लिखती थी वह अपनी कूट निदी के द्वारा ही साच जहांगीर को महावत खां के बंदन से मुक्त करारे में सफल हो सकी थ तीसरा है महात्वा कांची तो दोसरा नूर जहां एक महात्व कांची इस्तरी थी उसकी महात्वा कांचा असीमित तथा आयने इंतिर थी संपूर्ण मुगल समराजी का सौमित प्राप्त करने पर भी करके भी उसकी कांचा में कुछ कभी नहीं हुई वैस जहांगीर के उप सहास नूर जहां अत्यन साहसी मईला थी भीसन से भीसन परिस्थिती में भी वह कभी हतोत साहित नहीं होती थी परदे के उस यूग में परदे से बाहर निकल कर उसने अपूर्व सहास का परचय दिया बड़े-बड़े सेना पती सैनिक संकट के समय उसके व्यवहार को देखकर चक्कित हो जाते थे यही नहीं जब महावत खाने उसके पती को बंदी बना लिया था तो वह अपने जीवन को संकट में डालकर हाथी पर सवार हो गई और उसे छुडाने का प्रयत्न किया पांचमा है दोस्तों उदार ता नूर जहां उदार महिला थी तथा दीन दुख्य के काल में लगबख पांसों अनात लड़कियों के विभाय हुए और उन्हें दहेच दिया गया दान तो वह प्रती दिन करती करती ही रहती थी और दोस्तों अगला एक साहित तथा कला प्रेमी नूर जहां को साहित से अनुराग था ठीक है अगला पूच्चन है दोस्तों औरंग जेप की दक्कन नीती पर प्रकाश डालिए ठीक है तो आपका औरंग जेप की दक्कन नीती की समिच्छा कीजिए दो तो एक को प्रेस्ण हैंगे इसको मपढ़ लेते औरंग जेप की दच्छन नीती का उद्देश से बीजापुर औ और गोल कुंडा की सिया रियासतों को मुगल समराज्जी में सामिल करना और मराठो की बढ़ रही सक्ति को कुचलना था कुछ असफल आरंबिक अभियानों के उपरान साहजादा आजम के नितुरत में बीजापुर के दुर्ग पर आक्रम कर दिया गया और 17 माय की घेरा बं मुगल समराज्जी में सम्मीलित कर लिया गया विजापुर के सासक सिकंदर आदिल साहक को बंदी बनाकर दौलता बाद दुर्गे में भेज दिया गया विजापुर पर अधिकार करने के पच्चाद गोल कुंडा पर अक्रमल किया गया और आठ महिनों की घेरा बंदी के अ अक्टूबर 187 इस्वी में गोल कुंडा को विजय करके मुगल समराज में मिला लिया गया गया गोल कुंडा के सुल्तान अबुल हसन को भी बंदी बनाकर दौलता बाद दुर्ग में भेज दिया गया इसके पच्चाद औरंग जेब की देक रेक में लगबग 20 वरसों तक म मराठो ने मराठो के बिरुद्ध अभियान भेजे गये सिवा जी के पुत्र संभाजी को बंदी बनाकर म्रत्यू के घाट उतार दिये गया इसके 50 राजा राम और तारा बाई की नेतरत में मराठो ने 707 इस्वी में औरंग जेब मराठो की सक्ति को कुचलने में असपल रह महराष्ट की इस्थानी संसाओं का भी महराष्ट के उत्थान में बड़ा ही मौत्यपूर्ण हात रहा है ग्राम संसाओं पर विदेशी प्रभाव नहीं पड़ पाया प्रतेक गाव में पंचायतों की व्यवस्था थी जो छोटे-छोटे मामलों का निलना स्वैम करती थी इस प्रकार स्वायत की प्रिथम इकाई पर इस प्रदेश में विदमान रही जिसके करन वहां के निवासी स्वतंतरा पेमी रहे और उनको स्वतंतरता बड़ी प्री रही दूसरा है दच्छन के राज्यों में हिंदू का महत्ते दिल्ली सल्थनत के कुछ महत्यपूर्ण का प्रियत ने किया किन्तु उनकी सफलता इस थाई नहीं हो सकती और कुछ समय के उपरां थी उसकी उनकी सासन व्रस्था के सितिल होने पर दच्छन में पुना राजबंसु का उदय हुआ जिन्हों ने स्वतंतर राज्यों की स्थापना की इस प्रकार दच्छनी पिदेश स्थापना अवस्थ हुई किन्तु उस राज्य पर भी हिंदूों का विशेश प्रभाव होता उनकी सेना में पर्याप के हिंदू सम्मीलित थे और उनको अपनी रच्छा के लिए उन पर निर्भर रहना अवस्यम भावी था इनकी धार्मिक नीती उतार थी और उनका हिंद मानों का भी राज्यों में बड़ा प्रभाव होता जिसनों ने किसी विशेश करनवाद इसलाम धर में सुईकार कर लिया था उस समय की राजनीती में मराठो का विशेश तिस्थान था और वे उच्छ पदों पर आसीन थे और अगली हेडिंग आपकी राजनीतिक इस्थित रच्छन की ततकाली राजनीतिक इस्थिती ने भी मराठो के उत्थान में महत्तिपूल सहयोग प्रदान किया एहमत नगर और बीजापुर राज्य पर मुगलों के लगतार अक्रमन के करना उनकी दसा बड़ी सोचनी हो रही थी बीदर तथा बराबर के राज्यों को पहले से ही अंत हो चुका था गोल कुंडा ने अतुल धन देकर कुछ समय तक अपनी रच्छा की किन्तु औरंग जेप की समराज जवादी निती के कारण वह भी अंतिम अपनी अंतिम सांस लेने लगा था पुर्त गालियों की दसा सोच नहीं थी और उनके पास अपनी रच्छा के लिए प्रयाप्र सादुनों का अभाव था अंग्रेजी इस्ट इंडिया कंपनी का सैसा उकाल था इस प्रकार यह कहना सत्त है कि मराठो को उपयोक्त आवसर प्राप्त हुआ और अच्छिन में उनकी सकती का उत्थान रोकना असंबह था अगला प्रेशन है दोस्तों आपका अकबर की मनसब बादी मनसबदारी व्यवस्ता का परिच्छन कीजिए अकबर की मनसब रून होने के समय मुगल सेना की दसा संतो जनक नहीं थी संतनत काल की जागीर प्रेशलित थी सामराज जागीरों में विवक्त था अमीर लोगों को जो इन जागीरों में के मालिक थे एक निश्चित संख्या में सेना रखनी पड़ती थी और आवसकता पढ़ने पर वह सेना समराज जी की सेना में बहिजनी पड़ती थी राज को इन जागीरदारों पर निरभर रहना पड़ता था और कभी कभी उनकी खुसामत भी करना पलती थी जागीरदार अपनी सेना की सिच्छा दीच्छा को कोई समुचित प्रिबंद नहीं करते थे फालता उनके सैनिक आयोग और अनुसासन हीन होते थे डॉक्टर ईस्वरी प्रिसाद के अनुसार जब सिच्छा का प्रिदेशन होता था तब ये जागीरदार जुलाहों धुनियों बढ़ाईयों आधी को सिच्छा में भरती कर लिया करते थे और प्रिदेशन के उपरान उन्हें अलग कर दिया करते थे इस प्रिकार ये सैनिक अधिकारी गण अपने स्वार्थों की पूर्ती के लिए सरकार को प्राया धोका देते थे जिससे राज्य की सक्ती छीन हो गई थी हुमाईयों में नित्रत्य सक्ती का अभाव होने के करना ये सैनिक अधिकारी अपनी स्वतंत्र सक्ता का अनुभव क करने लगे थे और और साथ ही अपने भोग विलास में लिप्त रहने के कारण सेंगे सुधारों का विरोध भी पिरकट करते थे मंसब्दारी विवस्ता गया है तो दुस्तों मंसब्द का अर्थ है पद अथवा दर्जा साही सेना के अंतरगत जो व्यक्ति सम्मिलित होते थे उन्हें एक पद दिया जाता था जो मंसब्द कहलाता था और जिन व्यक्तियों को यह पद प्रिदान किया जाता था वे मंसब्द कहलाते थे अकबर ने मंसब्दारी प्रणानी को अपने सासन काल में विसेश महत्त दिया था मंसब्दारों को 33 सेनियों में विवक्त किया ग पांच हजार से उपर के सभी मंसफ राजवन से के विक्तियों को ही तथा अन्य निकट संबंदियों को ही दिये जाते थे परंतु जब राजा टोडर मलवा मांसिन को साथ हजारी मंसफदार बना दिया गया तब आठ हजार और उससे उपर के सभी मंसफ राज घराने के विक्त कर दिये गए वसबदारी का पत्र फुस्टियनी पफड़ नहीं था एक मंसबदार के में अब उसके पुत्रर वस पत्र की अधिकारी नहीं समझे ते उन्हें अपना जीवन नए सिरे से ही आरमकर आपड मजा था एक मंसबदार को प्राप्त करने के लिए विभिन ञिए निमने सेडि़ को पार करना अवस्यक नहीं था उसकी नियुक्ति एकदम भी उचेमर्ट के लिये किया सकती इदी यृवज्व नहीं था कि उ бывает कि सुछ सरकारी नोकरी पार भी किया ज़ाए उय करkay के के लिए राजा मान सिंह साथ हजारी मंसब प्राप्त होने पर भी दरबार में मंत्री प्राप्त प्राप्त ना कर सके जबकि उनके लिए मंसब प्राप्त व्यक्ति भी मंत्री थे इसी प्रकार अबुल फजल एक छोटा मंसबदार होते हुए भी मान प्रतिष्टा की जिनको अभस्कता पढ़ने पर समराट की सेवा में हाजिर होना पढ़ता था और समराट द्वारा बताय हुए कार्यों के अध Kingdom और कोई यह कारण नहीं था मंसप्र केवल सैन्या अधिकारियों को ही नहीं दिये जाते थे वरन सैनिक और असैनिक दोनों ही विवागों के अफसरों को पिदान किये जाते थे और उनका एक विवाग से दूसरे विवाग में तबादला भी किया जा सकता था मनसबदारों से दिवानी तद्धा फौजदारी दोनों ही परकार के कार लिये जाते थे इसके अतरिक्त उन्हें आवसकता नुसार कोई अनकार भी सौंप दिये जाते थे पिर तेक मनसबदार को उसी सरेड़ी के नुसार नगद रोपयों में वेतन मिलता था कभी कभी वेतन जागीर के रूप में भी दे दिया जाता था परन्तु मनसबदार ऐसी जागीर को अधिक दिनों अपने पास नहीं रख सकते थे ये जागीर एक प्रांथ से दूसरे प्रांथ में भी दिया जाया करती थी वैसे समराट नगत रूपयों में ही वेतन देना अथिक पसंद करते थे मनसबदारों को जो वेतन मिलता था उसी में से अपनी सेना के लिए हाती घोड़े बैल गारियां अन्य समान खरीते थे और सैनिको को वेतन देते थे इतना व्याय करने के बच्चात भी मनसबदारों को एक अच्छी रकम बच जाती थी वेतन दाम यानि की नामक दाम नामक सिक्के में दिया जाता था चालिस दाम का एक रुपया होता था कुछ इतिहासकारों में विसेश रूप से इर्विन स्मित और मोर लैंड का विचार है कि मनसबदारों को पूरे बारह महीने वेतन नहीं दिया जाता था परन्तु उस समय के अन इतिहासकारों द्वारा इस विचार की पुष्टी नहीं होती है बलकि यह सिद्ध हो जाता है कि मनसबदारों को पूरे बारह महीने का वेतन मिलता था तो अगला एडिंग है दोस्तों मनसबदारी के अंग कुछ विद्यानों ने मनस एस पर मध्भेद हैं ब्लैक मेन है अनसार मनसथदारों को सल्धिक की जो निच्चत संक्या अपने संडाइछन में रखनी पड़ती ती दि सभू करोको की इसवरों की जो संक्या होती ती उसका मतल्य सवार से था एरबिन के मतानुसार जात गुड़ सवारों के निच्चित संक्या और सवार एक पितिष्ठा होती थी डॉक्टर राम प्रिशात्र पार्टी के अनुसार सवार पद एक अतिरिक्त पितिष्ठा थी जिसके लिए वेतन के अतिरिक्त कुछ और एलाउंच भी मिलता था यानि कि भत्ता जिसको बोलते हैं परन्तु इसके दौरा मनशबदार किसी निच्चित संक्या में घुर सवार रखने के लिए बाद नहीं किया चाजल सकता था और उपरयोगते मतों में ब्लैक मेन का मत अधिक सही प्रतीत होता है मनसबदार, मनसबदारी प्रता के जारी होने के कई वर्ष बात भी मनसबदार अपने अपने कर्दब्यों का ठीक रूप से पाला नहीं करते थे इसके साथ घोडे, हाती, बैल, गाली और घुल सवारों का प्रतेक दर्जे में रखना एक गड़ी बड़ी उत्पन्य कर दिता था अता एक सही वर्गी करन करने की द्रिष्टी से अकबर ने जात और सवार नामक दो पद प्रेचलित किये जात पद से यह पता चलता था कि अमक मनसबदार के पास कितनी संख्या में घोडे हाती तथा बैल आदी हैं तथा सवार पद से यह बोध होता था कि मनसबदार के पास कितने घोड़ सवार हैं पंच हजारी के नीचे जितने मनसबदार होते थे उनका उर्गी कराण इस प्रिकार होता था जदी जात और सुवारंपद बराबर होते थे तो वह मनसबदार प्रफण सेंडी का माना जाता था यदि सवार पद जात पद की आदे से भी कम होता था या सवार पद बिलकुल भी ना होता था तो वह मंसबदार 33 सेंडी में माना जाता था उधारण के लिए 2000 का मंसबदार यदि उसका सवार दरजा भी 2000 का होता था तो वहे दो हजार की पिर्थम सेनी में गिना जाता था यदि जात पद दो सेनी में माना जाता था यदि जात पद दो हजार का और सवार पद एक हजार से भी कम या बिल्कुल ही ना हो तो वहे मनसबदार दो हजार की तरती सेनी में गिना जाता था तो अब अगली हेटिंग दोस्तों आपके क्या है वो है दाखली सेना तो दोस्तों मनसबदारों की सेना के अतरिक एक विसेश प्रकार की सेना और होती थी जो दाखली सेना कहलाती थी इस सेना में राज जिकी ओर से साइनिक भरती किया जाते थे और राज जी की ओर से ही वेतन दिये जाता था परंदू इन सैनिकों का मनसबदारों की अध्यचिता में रखा जाता था इनको तो अगली हेटिंग है कि आपका एहदी सेना एहदी सेना इस सेना के सैनिकों की भरती समराथ स्वैम करता था ये सैनिक अधिक योग के साधारा अभी कभी तो एक सेनिक को 500 रुपाय मासिक से भी अधिक वेशन दिया जाता था इस सेना में सभी गुड़ सवार होते थे इनका विवाग अलग होता था और इन्हें वेतन देने के लिए अलग बक्सी होता था इन पर मनसबदारों का कोई नियंतल नहीं होता था राज दरबा थे परन्तु यह अनुमान ठीक प्रतीत नहीं होता अकबर जैसे समराज जवादी महात्तो कांची तता महान विजेता की सेना जिन से जिसने समस्त उत्री दच्छन भारत में विजय प्राप्तिगी अवस्य ही बहुत विसाल रही होगी अकबर की 27 सेना के निम लिके पांच चंगे थे पहला है दोस्तों पैदन सेना उस समय पैदल सेना का विसेस महुत नहीं था क्योंकि इसकी कोई उत्तम सिच्छा नहीं होती वर्तिमान समय में पैदल सेना का जो अर्थ लिखा जाता है उस समय में ऐसा नहीं था उस समय पैदल सेना में निम लिकित व्यक्ती सम्म समसेर बाज ये लोग तलवार से युद्ध किया करते थे पैदल सेना में समसेर बाजों का अच्छा मौत था तीसरा दरबार ये लोग कुली का कार करते थे इन से समान को एक स्थान से दूसरे स्थान पहुंचाने में बहुत सहयता मिलती थी इस इनको राज महल में चौकी दा रहता था खितमतगार खितमतगार यह लोग सेवा सूसरसा के लिए रहते थे पहलवान अगली हेडिंग है यह लोग मल युद्ध में प्रवीर होते थे और पैदल सेना में सम्मीलित होते थे अगला आपका दोस्तो है कहार पालकी ढोने के लिए सेना में कहार भी रखे जाते थे जिससे की युद्ध में घायल हुए साइनकोत अधिकारियों को सुरच्छित इस्थानों पर पहुंचाया जा सके अब दोस्तो अगली जो मेंन हेंडिंग आपकी है वो तोप खाना उत्तरी भारत में तोप खाने का प्रियोक सर विर्थम बाबर ने किया था परंदु बाबर रोहमायू के समय में बंदूके इतनी भारी होती थी कि उन्हें एक इस्थान से दूसरे इस्थान ले जाना बड़ी असुविधा होती थी अकबर ने तोप खाने का एक अलग विवाग ही खोल दिया और उसमें सुधार करने का प्रियतन किया उसने अलग हो जाने वाली बंदूकों का निर्मार करवाया जिससे उनके इस्थान अंत्रानम से में असुविधार ना हो इस विवाग का प्धान दरोगा ए तोप खाना या मीर आतिस होता था मीर आतिस अपने विवाग की समझते हो सकताओं को समराट के समझ स्वैम रखता था और उन पर समराट की स्विकरती लेता था तोप खाने में मुगल अधिक प्रवीर नहीं थे अत एव उन्हें अंगरेज और पुर्त गालियों पर आसरित रहना पलता था अगली हैटिंग है दोस्तों गुड़ सवार गुड़ सवार क्या मुगल सेना में गुड़ सवारों का विसेश महत्त हुता ये सेना के प्रधान अंग समझे जाते थे समराट गुड़ सवार पर स्वैम बहुत ध्यान देता था उसने घुल सवारों की सू व्यवस्थित शधन और सू संगठत बनाने का बहुत प्रयास किया था इसके लिए उसने मनसबदारी प्राणली का प्रितलन किया और उसको अधिक से अधिक सफल बनाने का प्रयात ने किया डॉक्टर ईस्वरी पिरसाथ के अनुसार मंसबदारी तथा घोल सवारों के संगठन के अतरिक और कुछ नहीं थी समराट ने घोलों को दागने की प्रिथा भी इसी उद्दे से जारी की थी की मंसबदार अच्छी नसले के घोलों को रखें और उनकी अच्छी देखबाल करें वह साही अर्ष्ट बलो में घोलों का निरिच्छन स्वायम करता था और यदि अपने पदा धिकारियों का प्रबंद असंतों जनक देखता तो उन्हें पद चुत कर देता था या निकी पद से हटा देता था और चौती एटिंग आपकी नौसीना यह आपका मुगलों की नाविक सक्ति अधिक अच्छी नहीं थी उन्हें समुद्र के विसाय में परियाप्त ज्यान नहीं था अता इस अभाव को अनुभाव करते हुए अकबर ने नौसीना का एक जा सके और दूसरा नदियों की देखबाल करना तीसरा ऐसे योग और अनुभविन नाविको değ करना जिनें समुद्र के जौर भाटे का पूर्ण लग्यान हो जाने की समुद्र की गैराई समुद्र की हर एक चीज का ग्यान हो यह यहां पर कहा गया है और अगला है आपका चुंगी को छमा करना जिससे नाविक लोग अपनी उचित मजदूरी प्राप्स कर सकें और अब द दोस्तों आपके सामने हस्ती सेना समराट अकबर हातियों का बहुत सौकीन था अता उसने एक हस्ती सेना का भी निर्माल किया इस सेना में ऐसे लड़ाकू भी रखे जाते थे जो युद्ध को समय सत्रू के सैनकों को अपनी सून में खीच के अपने पैरों के नीचे कुचल डालते थे समराट जिन हातियों को स्वैम प्रियोक करता था वे खास कहलाते थे सेस हातियों के दस बीस और तीस समुदाए में विभक्त करके रखा जाता था और हलके कहा जाता था मनसफदारों को भी कुछ हाती रखने पड़ते थे अकबर एक आसाधारां प्रतिभा साली महान विजेता और संगठन करता था उसने सैनिक संगठन में ततकालीन प्रिचलित दोसों को काफी दूर किया जागीर प्रिथा को हटा कर सैनिकों को नगत वेतन देने की नई प्रि ता को समाप्त किया सैनिकों का हुलिया रखने और घॉलो की दाग लगाने की सुन्दर व्यवस्था की परन्तु इतना सब कुछ होते हुए उसका से संगठन उसका सायनिक संगठन दोसों से सर्वता मुक्त ना हुआ यानि कि बिलकुल मुक्त ना हुआ दोस्तों देखिए आपके सामने अगला जो कहते हैं दूसरा धीर गुत्तरी प्रेशन है अभी मैंने आपके सामने एक कोचन आपको आंसर इसका बताया और यह आपका दूसरा और दोस्तों उम्मीद है आप कितने में ही आपको बहुत अच्छा कैते हैं आपके हैल्प हो जाएगी और दोस्तों मैं कोसिस कर रहा हूं वीडियो को अच्छा अच्छा बनाने के अभी मेरी जैसे ही बन पाई है मैंने इसको बना दिया है लेकिन आगे आने वाली वीडियो मे दीरे दीरे में अपने वीडियो में सुधार कर रहा हूं और वीडियो में मतलब की कुछ नए नए इनोवेशन लानी कोसिस कर रहा हूं कि अश्में आपको वीडियो अच्छी तरीके से अच्छी प्रवाइट कर सकूं हैल्पूल हो आपके और आपको वीडियो अच्छी मि राजपूत नीती का विवेचन क्या है पढ़ते हैं अकबर की महत्री पूर्ण उदार राजपूत नीती के कारां हुमायों की म्रत्यू के बाद 1556 में अकबर भारत में मुगल समराज का सासक बना अकबर अत्यन्त योग के दूरदर्सी और समाजिक और राजनीतिक सूज भू सक्ति के प्रति सम्मान और निष्ठा का अत्वा अकबर की विशाल सहर्दयता और उदार भावनाओं का प्रणाम नहीं था बलकि यह राजनीती द्रण राजनीतिक सिद्धानतों समय की आवसकता और मांग निजी स्वार्थ अत्वा तथा स्रेष्ट मानवी गुणों के प द्द्धारित था जिन परिष्टितियों और कारणों से अकबर के उधार और मित्री पूर्ण राजपूत नीति अपना ही थी वे निमन परिकार थी, पहला आए दोस्तों, राजपूतो की विर्था जब जब भारत पर आक्रमण हुए तब तब राजपूतों ने अपने का सामना किया अकबर राजपूतों के मुगलों से हुए संगर्सों में भी उन्हों ने जो वीर्टावासाहत दिखाया था उससे भी परचित था अकबर यह भली बहाती जानता था कि राजपूतों रण छेत्र से भागना पसंद नहीं करते बलकि वह वहीं पर अपने प्राण संता करना चाहता था अगली हैटेंगें आपके सामने दोस्तों बिदेशी सैनि को की समस्या भारत के लोग- लोग मुगलों को बिदेशी मानते थे और वे उनसे अच्छा विवहर नहीं नहीं करते थे आतहा मुगल को भारत में युद्द बींद करने के लिए केवल तुर कि सैनकों पर ही आशरित रहना पड़ता था जिससे उन्हें कई कठिनाई का अनुभाव करना पड़ता था अनेक तुरक सानीत में वापस अपने भर लाटकर चले जाट घर लाटकर जाना चाहते थे इसके अत्रिक ते विसाल तुर्क सेना रखना भी आर्थिक दर्ष्टी से उचित ना था अता अकबर राजपूतों से मधुर संबंद स्थापित करके उनकी वीरता कौपयों करना चाहता था तीसरी हैडिंग है दोस्तों इस्थाई वा द्रण सासन की स्थापना अकबर भारत में एक द्रण वा इस्थाई मुगल संब्राजज की स्थापना करना चाहता था भारत में अधिकांस था हिंदू जनता का बहुल ले था जिनका नेतुरत राजपूत कर रहे थे अता हिंदूों को अपने पच्छ में करने के लिए अकबर ने राजपूतों से मित्ता का हाथ बढ़ाया अमीरों की महतुकांचाओं पर अंकुस या भी एक अन्निकारण था अकबर राजपूतों की मदद होने पर भी इन मुगल अमीरों पर निर्भर नहीं रहना चाहता था पांचवे एटिंगर राजपूताना की भागोलिक इस्तिती से भी बहुत महुत पूर्द था उत्तर भारत से मालवा वा भुजरात का रास्ता राजपूताना होकर ही था राजपूताना ने राजपू सासन कर रहे थे राजपूताना में राजपू सासन कर रहे थे इसलिए वह उन से मित्ता करना चाहता था अगली हेटिंग है व्यक्तिकत कारण इसके अतरिक्त अनिक कारण भी विदमान थे जिनके कारण वह राजपूतों से मित्तदा करना चाहे था अकबर का जन्म राजपूतों के दुर्गे में हुआ था और राजपूतों ने ही उसे आस्रे दिया था अताव राजपूतों के प्रति कितक गिता अकबर ने उदार वा सहीं स्लोता की सिच्छा की प्राप्त की थी सिच्छा भी प्राप्त की थी इस सिच्छा ने भी उनकी नीतियों को प्रवावित किया था राजपूत नीती को कार्यान्वित करने के लिए अकबर के कार रहे अकबर के काउन से कारते पहला है आपका वैवाहिक संबंध अकबर ने राजपूत परिवारों से वैवाहिक संबंध जोडने सुरू किये 1562 o busway में राजा बिहारी मल ने अपनी पुत्री मान बाई का विवाय अकबर से किया 1570 o busway में अकबर ने जैसल मेर की तथा जोत पुर की राज कुमारीों से विवाय किया 1584 o busway में राजा बिहारी मल की पुति एवं भगवान दास्की लड़की से सलीम का विवाय हुआ समापत अकबन ने धर्मे के नाम पर लगा जाने वाले जचिया तीर्थ यात्रा सभी अतिरिक्त कर हिंदूं से लेना बंद कर दिया न्याय में हिंदूं के साथ समान व्यवार किया जाता था तीसरा है आपका रनी वास में धार्मे सुतंत्रा जिन राजपूतों ने अकबर के साथ विवाय संबंद स्थापित किये थे उनसे अकबर ने विवाय के समय धर्म परिवर्तन की सर्थ नहीं रखी थी उनकी सभी राजपूत प्रत्नियों को अपने धर्मे के अनुसार कार करने की स्वदंत्रा प्राप्त की थी अब दोस्तों अगली आपके सामने हेडिंग है हिंदू के धर्मों को मानना अकबर होली दिवाली बसंत आदी महत पूलते वहरों में भाग लेता था अकबर ने तुलादान जरोका दर्सन आदी हिंदू प्रताओं को भी स्विकारा था पांचुए हेडिंग है आपकी राज़ाओं से युद्ध किये उन्हें भी छमा कर दिया यदि कोई राज़ पूतर सासक अकबर का आधिपत्य स्विकार कर लेता था तो अकबर उससे मित्ता कर लेता था लेको को और कवियों को प्रोसान अकबर ने मुसलिम कवियों को भी हिंदी में कविता करने के लिए दिया जिससे हिंदू मुसलिम प्रेम बढ़ा अब्दुर्रहीम खान खाना हिंदू संस्कृति से प्रभावित थे उन्हों ने स्रीकष्ण के प्रेम और भक्ति के अनेक दोहे हिंदी में लिए अकबर ने इन्हीं सहाहित्य के लेकों को पुरुषकार प्रदान किये सात्मी है दुर्गों में फिर बदल जिन राजपूत दुर्गों का अधिक महुत था अकबर ने उन पर अधिकार करके उनके सासकों को अधिक जागीरे प्रदान कर दी थी इस प्रिकार राजपूत सासक नाराज हुए नहीं हुए थे आपकी प्रसासन में राजपूतों का सहयोग अक्बर ने राजपूतों को उच्च पद प्रदान किये और उनके उजद्धों का संचालन भी राजपूतों से करवाया आमेर का सासक भार मल अक्बर का इतना विस्वास पात्र था कि अक्बर के बाहर जाने पर वही प्रसासिनिक कार्यों को देखता था इसी प्रकार राजा मान सिंग पर विश्वास करके राणा प्रताप के विरुद्ध अभियान पर भेजा था हिंदू रिती रिवाजों को ग्रहन करना अक्बर ने रवीवार वा अन्य दूसरे दिनों पर जानवरों का वद करना बंद कर दिया था क्योंकि ये दिन सूरे के नाम पर थे विश्वत्रत मूच रखना तिलक लगाना पगड़ी बांधना वा माला जपना आदी हिंदू रिवाजों को अक्बर ने अपनाया सामाजिक कूरीतियों का अंत दसा प्रथा दास प्रथा बाल विवाए सती प्रथा ब्रद विवाए आधी को रोकने का भी प्रियास किया उसने 12 वर्स की आयू से पहले ही खतना करने की प्रथा को रोका अक्बर ने अनेक नियम बनाये जैसे कन्यावद, गौमांस, भच्चन, अगिनी परिच्छा, बली प्रथा, वैस्यागवन, मगपान, मदपान और आधी कुर्तियों का अंत कर दिया विवाए को भी प्रोस्ताहन दिया अक्बर की राजपूत नीती के प्रणाम, अक्बर की राजपूत नीती के निम्लिकित प्रणाम थे, अक्बर की राजपूत नीती के कारण राजपूत आना पर अधिकार हो गया, इससे उत्तरी भारत में राजपूत एक्ता की इस्थापना होई बिना किसी परिसानी वाख खर्च के राजपूतों की विसाल वसकति साली सेना उसके अधीन हो गई जिसका उसने लाव समय समय पर उठाया मोर्लेंड ने लिखा है कि इस नीती के परणाम सरूब राजपूत राज अकबर के सामी भक्त हो गए तता अकबर को सर्व स्रेष्ट पचास अजार घुर सवारों की सेनाएं प्राप्त हो गई इस नीती से राजपूतों एवं मुगलों के संबंद मदूर हो गए जिससे राजपूताना को निरंतर युद्दों से मुक्ति मिली वा शांती इस्थापित हुई राजपूतों द्वारा मुगलों का आधिपत्य सुईकार कर लेने से राजपूतों की प्रतिष्ठा धूमिल हो गई राजपूतों की एकता भंग हो गई उन्हेक राजपूतों द्वारा अकबर का आधिपत्य सुईकार कर लेने के बाद राणा प्रताप जैसे कुछ वीर ही रहे गए जो अक्बर के विरोधी थे इस प्रकार राजपूतों की एक एकता वा सक्ति को भारी धक्का लगा इस नीती के परणाम सुरूप अनेक रोग योग के राजाओं को अपनी योगता का प्रदर्सन करने का अच्छा अवसर प्राप्त हुआ था राजपूतों राज राजाओं ने दच्छन भारत वा बंगाल पर अक्रम कर धन प्राप्त किया राज राजपूत राजाओं ने अकबर को आंतरिक विद्रों का दमन करने में भी मदद की राजपूतों के संगपर्क में आने से मुगलों ने एक नवीन कला को सीखा डॉक्टर ईस्वरी प्रसा अकबर राजपूतों के सहयोग से अपनी महत्तु कांशा की पूर्ति कर सका जैसा की कनल टाड ने लिखा है वह अंत में प्रसंसा के लाख लाख सब्दों के महरम से इच्छा पूर्ति के घावों को भाने में सपल हुआ जैसा की उसकी जाती के किसी सासक ने नहीं किया सिर्बल मान सिंग तदा टोडर मल सब राजपूत नीती के परिलाम थे निसकर्स अकबर ने 1556 में राजगदी पर बैठने के बाद राजपूताना में सासन कर रहे राजपूतों के प्रती जिस नीती का पालन किया उसे अकबर की राजपूत नीती कहा जाता है अकबर एक द आवस्यक है इसलिए उसने उदार नीती का पालन कर राजपूतों से अपने संबन्द मधूर बनाए जिसके परिलाम सुरूप एक नवीन युक का सूत्र पात हुआ तो दोस्तों यहां तक आपको समझ में आ गया होगा तो पहली बात तो यह आपके जीके लेवर के अच्छ कि मैं आ गया होगा और मैंने कोसिस की अपनी तरफ से कि मैं अच्छी वीडियो बनागे प्रवाइट करूं आप लोग को ज्यादा ज्यादा अच्छा कंटेंट देपाऊ हां मुझे लगता है कि में कुछ कमी है वीडियो में कुछ मतलब की वहीं मतलब जैसी क्वाल्टी हो लेकिन में आपको जो अच्छा लगाओ वीडियो तो इसको लाइक जरूर कीजेगा अपने दोस्तों साथ अपनी परिवार में जरूर कीजेगा तो दोस्तों ऐसी तरह की वीडियो को आगे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे तो चलिए फिर मिलते हैं अग झाल